नमस्कार, Capital TV Bihar के खास प्रोग्राम कौन होगा उम्मीदवार में एक बार आपका फिर से बहुत बहुत स्वागत है। आज हम आपको ले चलेंगे समस्तीपुर की रणभूमि में और बतलाएंगे कि क्या हो रहा है उस रणभूमि में और कौन सा घोड़ा सबसे आगे चल रहा है, किस पार्टी के किसको मिल रही है टिकट और क्या हो रहा है इसके लिए दिल्ली से लेकर पटना तक लॉबिंग। ये सारी बातें आज के प्रोग्राम में हम आपको बताने जा रहे हैं। देखिए, मौजूदा सांसद प्रिंस राज, लोजपा के रामचंद्र पासवान के पुत्र रामचंद्र पासवान समस्तीपुर से एमपी रह चुके हैं और उनके निधन के बाद प्रिंस राज वहां से चुने गए। एक सहानुभूति वोट की लहर भी थी। उम्मीद है कि प्रिंस राज वहां से दोबारा चुनाव लड़ने की कोशिश कर रहे हैं और उनको वहां से टिकट भी मिलना लगभग तय माना जा रहा है। लेकिन क्या इस लगभग में वजन है? क्या प्रिंस राज किसी दूसरे क्षेत्र में भी जा सकते हैं और समस्तीपुर के लिए जो सीट है वो maheshwarhajari के लिए खाली कर सकते हैं? क्योंकि जनता दल यूनाइटेड से एक बड़ा नाम maheshwarhajari विधानसभा के उपसभापति हैं और पिछले साल डेढ़ साल से लगातार इस इलाके में घूम रहे हैं, लोगों से जनसंपर्क कर रहे हैं कि इस बार दिल्ली आप हमको भेजिए, हम समस्तीपुर का कायाकल्प कर देंगे। देखिए, यही वादा और दावा आज प्रिंस राज भी कर रहे हैं कि समस्तीपुर के लिए उन्होंने बहुत सारा काम किया है। खासकर जो एसटीपी वाला काम है, स्वच्छता वाला काम है, उस पर काफ़ी प्रगति हुई। जाम की समस्या को निपटाने के लिए बहुत सारा काम किया उन्होंने। इसके अलावा बहुत सारे कामों का वो जिक्र करते हैं बार-बार अपने भाषणों में। लेकिन पिछला जो चुनाव हुआ 19 का और 24 का, इसमें एक अंतर है, इसको प्रिंस राज भी समझ रहे हैं। एक सहानुभूति लहर थी, मोदी की लहर थी, वो आज भी है, लेकिन उस समय की परिस्थितियां उनके साथ जो जुड़ी हुई थी उसमें अब अंतर आया है। एक नया चेहरा थे, युवा चेहरा थे प्रिंस राज, लोगों ने भरोसा किया। लेकिन देखिए, राजनीति में जब वक्त बीतता है तो बहुत सारे चेहरे जो है धूमिल पड़ने लगते हैं, लेकिन एक समीकरण होता है जिस समीकरण से कोई भी कैंडिडेट जीत जाता है। जैसा कि नरेंद्र मोदी कहते हैं कि आप चुनाव चिन्ह देखिए, चेहरा मत देखिए। लेकिन एनडीए की तरफ से दो बड़े नाम प्रिंस राज और maheshwarhajari आमने सामने हैं। फिलहाल एक को ही टिकट मिलना है। जनता दल यूनाइटेड ये सीट देखिए pashupatikumarparas से ले पाती है या नहीं ले पाती है। दबाव काफ़ी है कि ये सीट maheshwarhajari के लिए खाली किया जाए और प्रिंस राज को किसी दूसरे सीट से मौका दिया जाए। इस तरह की एक कोशिश पटना में हो रही है।
लेकिन अंतिम फैसला इसका दिल्ली में होगा कि समस्तीपुर की रणभूमि में प्रिंस राज दौड़ेंगे या maheshwarhajari। क्लियर है, तीसरा कोई प्रत्याशी फिलहाल दौड़ में नहीं है जब हम आपसे बात कर रहे हैं कौन होगा उम्मीदवार में। तो ये कहानी है एनडीए के तरफ से। जो दूसरा पक्ष है उसमें सबसे मजबूत दावेदारी कांग्रेस की है। कांग्रेस ने ये सीट आरजेडी से मांगी है। समस्तीपुर सीट कांग्रेस लड़ती रही है। डॉक्टर अशोक राम भले हार जा रहे हैं वहां पर, लेकिन कांग्रेस का उस सीट पर दावा बरकरार है। और इस बार इस दावे के पीछे ये है कि कोई नया चेहरा हम वहां पर लाएंगे, क्योंकि अशोक राम के रिकॉर्ड में शिकस्त की एक लंबी श्रृंखला जुड़ चुकी है, तो उनको टिकट मिलने की संभावना इस बार कम लगती है। हालांकि कोशिश कर रहे हैं, उम्मीद कम है। तो जो नया नाम आएगा वो नाम है कौन? वो नाम एक नौकरशाह का है जो हाल में ही अपना वहां से सेवानिवृत्ति होके आया है, बीआरएस लेके आया है। उनका नाम है बी के रवि। काफ़ी सुलझे हुए इंसान हैं और कहा जा रहा है कि कांग्रेस आला कमान खासकर राहुल गांधी से उनकी बहुत निकटतम है और उसी लॉबी के तहत उनको यहाँ भेजा भी गया है कि आप आइए और यहाँ से चुनाव लड़िए। देखिए, जब आरजेडी के साथ कॉम्बिनेशन जो बना हुआ है वो बीके रवि को फेवर करता है और आरजेडी में भी बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो चाहते हैं कि बीके रवि को समस्तीपुर से टिकट दिया जाए। हालांकि आरजेडी की तरफ से श्याम रजक गाहे बगाए समस्तीपुर घूम जाते हैं, लेकिन कोई गंभीर दावा उनका वहां पर बनता नहीं है। लेकिन श्याम रजक अपनी दावेदारी पूरी तरह से खारिज नहीं कर रहे हैं। तो कांग्रेस में जो नाम है बीके रवि का सबसे बड़ा नाम आता है और अनीता राम का भी नाम आता है वहाँ पर, लेकिन बीके रवि का दावा ज़्यादा मजबूत वहाँ दिखता है क्योंकि अशोक राम को टिकट मिलने की संभावना कम है। तो उम्मीद है कि ये सीट जो है समस्तीपुर वो कांग्रेस के खाते में जाएगी और जो नाम हम आपको गिना रहे हैं इन्हीं नामों में किसी एक को प्रत्याशी बनाया जाएगा। तो एनडीए और कांग्रेस के तरफ से बहुत ज़्यादा कंफ्यूजन यहाँ पे है नहीं। दो नाम एनडीए के तरफ से हैं, प्रिंस राज और maheshwarhajari का, और जो कांग्रेस के तरफ से है वो नाम हम आपको बता चुके हैं, बी के रवि है, डॉक्टर अशोक राम है और अनीता राम है। इन्हीं के बीच जो है ये फैसला होना है। इसके अलावा कुछ नए चेहरे भी हैं जो इस दौड़ में लगे हुए हैं। जिला परिषद के सदस्य हैं Ravi Raushan. Ravi Raushan युवा हैं, काम कर रहे हैं इलाके में और उनका दावा है कि इस बार समस्तीपुर की जनता उन्हें ही अपना आशीर्वाद देगी। तो Ravi Raushan के इस दावे के पीछे कौन सी ताकत है, जब आप उनसे मिलेंगे तो वो बताएंगे कि यहाँ की जनता के लिए वो 24/7 मौजूद हैं। उनके सुख दर्द में, दुख दर्द में हम उनके साथ हैं। कहीं कोई दिक्कत होती है Ravi Raushan मौजूद होता है। तो अपना दावा है इनका।
पार्टी तय नहीं है, हो सकता है कि किसी छोटे दलों से, दल से भी वो चुनाव वहाँ लड़ सकते हैं। कोशिश है किसी बड़े पार्टी में अपना कुछ लग जाए जुगाड़, लेकिन जुगाड़ लगता हुआ दिखता नहीं है। जब आप समस्तीपुर जाएंगे तो यही लगेगा कि रवि रोशन किसी दूसरे पार्टी से चुनाव लड़ सकते हैं, नहीं तो निर्दलीय का विकल्प तो खुला ही हुआ उनके लिए, लेकिन वो चुनाव लड़ेंगे, इसकी तैयारी भी वो कर रहे हैं। जहाँ तक जातीय आंकड़ों की बात करेंगे तो देखिए, कुशवाहा की आबादी बहुत ज़्यादा है। कुशवाहा और यादव करीब करीब वहाँ पर बराबर है, तो दोनों तरफ के समीकरण हैं, एनडीए की तरफ से भी है और महागठबंधन की तरफ से, चूँकि कुशवाहा और यादव में बहुत ज़्यादा वोटों का अंतर नहीं है, तो एक तरह से बैलेंसिंग फैक्टर है समस्तीपुर में कुशवाहा और यादव। इसके अलावा जो वोट बैंक है वो हम आपको बताएं कि पासवानों की बड़ी आबादी है, वहाँ पर लगभग चार लाख वोटर बताए जाते हैं पासवान बिरादरी से। इसके अलावा सवर्ण अगर मिला दिया जाए तो बहुत ज़्यादा नहीं, लेकिन ढाई तीन लाख सवर्ण वोटर भी वहाँ पर है। इसके अलावा अति पिछड़ा और मुसलमान भी वहाँ के रिजल्ट को प्रभावित करते हैं समस्तीपुर के लिए। तो समस्तीपुर का मुकाबला देखिए, ऐसा नहीं है कि बहुत आसान है वहाँ की रणभूमि और बहुत आसानी से कोई जीत जाएगा, क्योंकि इस तरह से कास्ट इक्वेशन वहाँ पर है जो महागठबंधन को भी फेवर करता है और एनडीए को भी फेवर करता है। जो बेहतर मैनेजमेंट कर लेगा समस्तीपुर में, बाजी उसी के हाथ में लगेगी। क्योंकि केवल एक किसी एक चीज़ को लेके, केवल ब्रांड मोदी को लेके या फिर भाजपा की अपनी जो संगठन क्षमता है उसको लेके और उम्मीदवार को लेके एक जीत हो जाएगी, वो समस्तीपुर में जहाँ तक बात है, जो पुराना इतिहास रहा समस्तीपुर का, वो ये नहीं कहता है। वो यही कहता है कि जो माइक्रो मैनेजमेंट समस्तीपुर में कर लेता है अपने बूथों का, वो दिल्ली के रास्ते पर निकल पड़ता है। बाकी चीज़ें फेवर करती है, लेकिन माइक्रो मैनेजमेंट खासकर समस्तीपुर के बूथों में करना, चूँकि जो भौगोलिक इलाका है थोड़ा सा डिफिकल्ट भी है हर बूथ तक पहुंचना, लेकिन जिनको दिल्ली जाना है वो कठिन रास्तों पर तो उनको चलना ही पड़ेगा, चाहे वो प्रिंस राज को चलना पड़े, maheshwarhajari को चलना पड़े, बी के रवि को चलना पड़े या डॉक्टर अशोक राम को चलना पड़े या रवि रौशन को चलना पड़े, चलना तो उनको पड़ेगा। तो तैयारी है सब उम्मीदवारों को लेके, तो फैसला तो हो ही जाएगा। हर प्रोग्राम में हम बता ही रहे हैं कि अब समय नहीं है, जल्द ही उम्मीदवारों का ऐलान हो जाएगा, लेकिन जो संभावित उम्मीदवार हैं उसकी चर्चा हमने आपसे की है। हमारा प्रोग्राम आपको कैसा लगता है कमेंट कर कर हमें ज़रूर बताएं। आपका बहुत बहुत धन्यवाद, आपका बहुत बहुत शुक्रिया।